Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हमारे क्वेश्चन नंबर टू जो है टिक द करेक्ट आंसर। हमें यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं, हमें इनमें से बताना है इनका करेक्ट ऑप्शन क्या है। तो पहले yeast is used in the production of, yeast हमारा किसकी प्रोडक्शन में यूज्ड होता है? तो हमें यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हैं, शुगर, अल्कोहल, हाइड्रोक्लोरिक एसिड और ऑक्सीजन। तो बट जो यीस्ट है वो यूज़ होता है हमारी अल्कोहल की प्रोडक्शन में, ठीक है। तो इसका आंसर है हमारा अल्कोहल। <clears throat> बी है हमारा the following is an antibiotic, इसमें से क्या एंटीबायोटिक है? तो ऑप्शन में हमें दिया है सोडियम बाइकार्बोनेट, स्ट्रेप्टोमाइसिन, अल्कोहल और यीस्ट। बट इनमें से क्या एंटीबायोटिक है? इनमें से सिर्फ जो हमारा स्ट्रेप्टोमाइसिन है ये एक एंटीबायोटिक है, ठीक है। Carrier of malaria causing protozoan is, अब क्या जो मलेरिया कॉज करने वाला कौन सा प्रोटोजोन है? तो ऑप्शन में दिया गया है female anopheles mosquito, cockroach, house fly, butterfly. तो इसका ऑप्शन क्या है? फीमेल एनोफिलिस मॉस्किटोज, ठीक है। डी है हमारा the most carrier communi carrier of communicable diseases, जो सबसे कॉमन कैरियर है, मीन्स जो सबसे ज़्यादा जल्दी कम्युनिकेबल डिजीज़ को फैलाता है वो क्या है? तो ऑप्शन में दिया गया है एंट है, हाउस फ्लाई है, ड्रैगन फ्लाई है, स्पाइडर। बट क्या है इसका आंसर क्या है? हाउस फ्लाई। जो हमारी हाउस फ्लाई है वो सबसे जल्दी जो है कम्युनिकेबल डिजीज़ को फैलाती है, इधर से उधर बैठेगी तो उससे क्या है जो हमारी डिजीज़ हैं वो फैलेंगी, ठीक है। उसके बाद है the bread of idli dough rises because of, option में है हमारी heat, grinding, growth of yeast cell या नीडिंग। तो इसका है आंसर जो है हमारा ग्रोथ ऑफ यीस्ट सेल। जो हमारा इडली का डो है वो कब राइज होगा? जब उसमें यीस्ट के सेल की ग्रोथ होगी, ठीक है। उसके बाद हमारा the process of conversion of sugar into alcohol is called, अब इसमें ऑप्शन दिए हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन, मोल्डिंग, फर्मेंटेशन और इन्फेक्शन। बट इसका आंसर है फर्मेंटेशन, ठीक है। तो गाइस अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो please like share and comment ज़रूर कीजिए और साथ ही साथ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.